बुड मॉर्णिंग एब्रिवन आज बिपी सिंग मेडिकल सोलूशन चैलन में आपका स्वागत है आज का जो टॉपिक है जो लेकर मैं आया हूं ओ है आपका माइक्रोइसकोप इस माइक्रोइसकोप टॉपिक पे मैं मुझे जो वीडियो सुट किया है कर रहा हूं उसका करने का मुख परपस यह है कि जितने भी एक लैब टेक्निशन है जो अपना लैब में वर्क करते हैं उन लोगों को कभी-कभी परिसानिया हो जाती है कि माइक्रोइसकोप को कैसे हैंडल करना है कौन-कौन सा पार्ट है उसको कैसे हम लोग ड्राइब करेंगे तो यह सब जनकारि सुख्च्म की जो हम नेक्ट आंग से नहीं देख पाते हैं हम उसको अव्जर्ब नहीं कर पाते हैं वैसे चीज़ को देखने के लिए हम लोग जिस आर्टिकल्स जिस इकुप्मेंट का यूज करते हैं उसका नाम है माइक्रोइसकोप हहम लोग लिबरिटरी में माइक्रो का यूज करते हैं अब हम लोग जानेंगे कि माइक्रोएस्कोप कितने टाइप का होता है तो जनरली माइक्रोएस्कोप हम लोग दो टाइप से जानते हैं पहला simple microscope दुसरा compound microscope simple microscope कहने कार्थ है कि ऐसा microscope जिसमें जो भी part रहेगा और proper way में नहीं रहेगा कहने कार्थ है एक eye piece रहेगा एक रहेगा आपका mechanical stage इस पे हम कोई भी slide रखके किसी भी object को observe कर सकते हैं तो इस type में उसका proper पर जो एक organ होता है या अंग होता है microscope का वो proper way में नहीं होता है अब दुसरा देखेंगे compound microscope compound microscope में सारे जो भी उसका part रहते हैं example जैसे कोई भी चीज को रखने के लिए basement के जरूरत होता है उसका base होता है base के बाद arm होता है कहने कार्थ कहीं हम microscope ले जाएंगे उसको पकड़के ले जाएंगे then mechanical stage जिस पर हम microslide को रखते है then cluture जो microslide को cover करके पकड़के रखता है then objective lens कहने कार्थे हैं कि कोई भी cell को देखने के लिए कोई भी bacteria virus के जब smear हम बनाते हैं उसको observe करने के लिए हम उसको देखते हैं हमको क्या करना पड़ता है objective lens का यूज करना पड़ता है तो अलग-अलग objective lens होता है तो आगे हम लोग जैसे low power, high power, oily immersion हम low power को 10x करते हैं किसी भी smear को जब find out करना रहता है सबसे पहले हम लोग low power को observe करते हैं देन उसके बाद high power का यूज करते हैं और anti में हम लोग oily immersion का यूज करते हैं जैसे जैसे हमको sail को बड़ा grow करके देखना है तो हम लोग-अलग objective lens का यूज करते हैं उसके बाद आता है eye piece objective lens का संबंद eye piece से है eye piece सबसे eye piece का मतलब सबसे upper part जो हमारा microscope का सबसे upper part में जो आँख से जहां पर हम लोग देख सकते हैं उसी को हम लोग eye piece करते हैं अब हम लोग देखेंगे कि अब जितने भी microscope थे simple और compound microscope उसमें तो समझ गये अब हम लोग देखेंगे compound microscope का type अब compound microscope को अलग-अलग type से हम लोग जानते हैं microscope के अंतरगत रखा गया है इसमें अलग-अलग जो भी microorganism होता है उसको हम लोग find out करते हैं generally हम लोग देखेंगे board पर जो drawing किये हैं और किस type से हमने put किया है अब देखेंगे microscope का जो भी है हमने definition लिख दिया है और definition इस परकार से है कि microscope is a laboratory instrument used to examine object that are to a small to be seen by the next act कानेकारती है कि अगर कोई भी हमारा object कोई object in the sense कभी भी हम लेबरेटी में देखते हैं तो कौन सा object कोई भी सेल तो उसे जब हमें दिखाई नहीं देता है तो हम लोग क्या करते है माइक्रो माइक्रोइसकोप के तुरू हम लोग 0.2 से इतना माइक्रो मीटर होता है यानि इतना माइक्रो मीटर छोटा भी रहेगा अगर कोई भी फंगल बैक्टरिया ब्लड सेल तो उसको हम लोग फाइंड आट कर सकते हैं माइक्रोइसकोप के थुरू अब हम लोग देखेंगे एक्जामपल के रूप में एक्जामपल के रूप में हम लोग बैक्टरिया भाइरस फंगल ब्लड सेल टिसू किसी भी चीज को हम लोग जान पाएंगे कि कितना परुजेंट है अब देखेंगे उसका टाइप टाइप इस परकार से हम लोग दो टाइपच धेराटव टू आप मैक्रोसकोब फइद था किन्स इंपल मायक्रोसकोप बंगे ज्सफित को क्पाइप करते हैं मोच सिंपल माइक्रोस्कोप का डिपनेशन हमने इसमें पूट कर दिया है दा सिंपल माइक्रोस्कोप कोंसिस्ट ओफ ए सिंगल लेंज ट्रेडिशनल कॉल्ड ए लूप दा मोस्ट फेमली परजेंट डे एक्जाम्पल जब हम लोग बच्पन में कभी मेला में जाया करते थे तो मे कोई हीरो हीरो इनका फोटो दिखाया जाता था कोई अलग-अलग इमेज दिखाया जाता तो हम लोग बच्पन में इंट्रेस्ट के साथ उसको देखते थे क्यानि वह सिंपल माइक्रोस्कोप का एक एक्जाम्पल है जिससे हम किसी भी ऑबजेक्ट को देखते थे वो नॉर अलग यूज भी है सबका एक्जाम्पल अगर हम फ्लोरोसेंस माइक्रोस्कोप का बात करें तो जितने भी साइट साइटो लोग अध्यान करते हैं तो उस कंडिशन में हम लोग सेल का जो फाइंड आट करते हैं उसके लिए हम लोग फ्लोरोसेंस माइक्रोस्कोप का यूज bacteria इस सारे चीज़ को अगर हमको find out करना है इस cell को find out करना है तो हम लोग generally electron microscope का use करते हैं next point phase contrast microscope अगर phase contrast microscope का मतलब हो गया अगर किसी भी slide smear को हमको find out करना है और अगर कोई भी cell का background dark हो यानि अंधेरा हो ऐसा image दिखे उसको हम लोग क्या बोलते हैं phase contrast microscope इसका dark appearance होता है dark color का वो दिखाई देता है आप देखेंगे हम लोग की जैसे compound microscope हम देखते हैं compound microscope का एक दो तीन पार्ट हुआ है यह तीन तरह से अलग-अलग हम लोग compound microscope का नाम देते हैं अलग-अलग function है आप देखेंगे कि इसको हम लोग दो तरह से compound microscope को इंडिकेट करते हैं कैसे इंडिकेट करते हैं पाला होता है पाला होता है मोनोकुलर दूसरा होता है बाइनोकुलर इस मोनोकुलर का समन्द क्या होता है Monocular का मतलब बता है जो I-Pish सबसे उपर जिससे हम आँख से देखते हैं किसी भी object को वो अगर single I-Pish वाला हो एक I-Pish उसमें लगा हो किसी microscope में उसी को हम लोग करते हैं Monocular Mono मतलब एक Then अगर कोई भी microscope में double I-Pish लगा हो तो उसको हम लोग करते हैं Binocular इस टाइप से हम लोग microscope, compound microscope को हम denote करते हैं